हेलो दोस्तों, मैं विवेक सुरुए आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे आज के इस नए व्लॉग में। सो, आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट रहता है कि हमारा 16 महीनों का कंटिन्यूअस कोर्स है और हम अभी सेकेंड सेम में हैं और हमें एक ब्रेक लेना है चार महीनों का, मतलब कि ड्रॉप लेकर चार महीनों का ब्रेक लेकर हमें हमारी फीस अरेंज करनी है और फिर हम थर्ड सेम में वापस ज्वाइन होना चाहते हैं। तो क्या ये ड्रॉप अलाउड है? है तो इसके क्या क्या रूल्स है, क्या क्या प्रोसीजर है, कैसे आप ये ड्रॉप ले सकते हो और क्या ये ड्रॉप लेना फ़ायदेमंद है या नुकसानकारक है, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आज के इस व्लॉग में। तो चलिए बिना वक्त गवाए स्टार्ट करते हैं आज के इस व्लॉग को। तो दोस्तों, अगर आप Conestoga College में पढ़ रहे हो तो शायद आपका कोर्स ऐसा होगा जिसमें बीच में कोई ब्रेक अलाउड नहीं होगा, क्योंकि Conestoga में काफ़ी सारे कंटिन्यूस एजुकेशन कोर्सेज जो होते हैं उसमें आपको बीच में ब्रेक नहीं मिलता। यानी कि ये कोर्स ऐसे होते हैं जो 16 महीनों के होते हैं और आपके जो चार सेमेस्टर है वो कंटिन्यूस रहते हैं हर इंटेक में। सपोज आप अभी जनवरी इंटेक में आ रहे हो तो आपका नेक्स्ट सेमेस्टर तुरंत आ जाएगा मई इंटेक वालों के साथ, थर्ड सेमेस्टर तुरंत आ जाएगा सितंबर इंटेक वालों के साथ। तो आपको बीच में कोई ब्रेक नहीं मिलता। और हमने काफ़ी लोगों को देखा है कि उन लोगों को ये सवाल रहता है कि what if हमें ये बीच में ब्रेक चाहिए हो, कैसे ले सकते हैं ये बीच में ब्रेक? क्योंकि काफ़ी लोगों का क्या रहता है कि जब उनको फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस पे करनी रहती है, सेकंड की फ़ीस पे करनी रहती है, तो वो लोग इंडिया से फ़ीस पे करके आते हैं पूरे एक साल की फ़ीस, तो फर्स्ट एंड सेकंड सेमेस्टर उसमें से निकल जाता है। बट अगर उनको फ़ीस पे करनी है थर्ड सेमेस्टर की और उनको अगर उनके लोन अमाउंट से ना लेना हो फंड या उनके पास कोई फंड अरेंजमेंट ना हो, तो वो लोग ये सोचते हैं कि क्यों ना हम चार महीने का ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद हम थर्ड सेमेस्टर लेंगे कहीं से फंड का जुगाड़ करके। तो लोगों की सोच ये रहती है कि वो चार महीने के ब्रेक में अगर वो ले, ले पाते हैं वो ब्रेक, तो वो ब्रेक में उनको फुल टाइम काम करने का मौका मिलता है और वो फुल टाइम काम करके कुछ अर्निंग करके अपनी फ़ीस पे कर पाएंगे। पर ये सबसे बड़ा मिथ है। अगर आपका कंटिन्यूअस कोर्स है, अगर आपको चार महीने का ब्रेक नहीं मिल रहा है, that means कि अगर आप वो ब्रेक खुद से ले रहे हो तो उसमें आप काम नहीं कर पाओगे। वो क्या है वो मैं आपको बाद में समझाता हूँ क्यों है। बट अगर आपके कोर्स में ऑफिशियली ब्रेक है चार महीने का जो कॉलेज की तरफ से दिया गया है, तो डेफिनेटली आप वो चार महीने काम कर सकते हो। तो ये एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है अगर आप खुद से ब्रेक लेते हो तो। अभी इसमें थिंग क्या है कि अगर आपको ब्रेक चाहिए तो उसमें दो चीज़ें वो लोग कंसिडर करते हैं। फर्स्ट, कि अगर आपका ब्रेक जो है वो 120 डेज से ज़्यादा है या कम है, मतलब कि आपको जो ब्रेक लेना है नेक्स्ट सेमेस्टर के बीच में, तो वो अगर 120 डेज से कम है that means कि आप कनाडा में उस ड्यूरेशन तक रह सकते हो। बट अगर आपका ब्रेक जो है वो 120 डेज से ज़्यादा है तो you are not allowed to stay in Canada, आपको वापस इंडिया जाना पड़ेगा। और तो और अगर आपको कनाडा रहना हो तो वो आपको वीज़ा रीअप्लाई करना पड़ेगा, टूरिस्ट वीज़ा लेना पड़ेगा, तो ही आप 120 डेज से ज़्यादा का ब्रेक लेकर रह सकते हो। क्योंकि कुछ सेमेस्टर में गैप क्या होता है, 150 डेज़ का होता है, तो वो अगर 150 डेज़ का ड्यूरेशन है तो वो ब्रेक आपके लिए पॉसिबल नहीं है। अगर 120 डेज़ का ड्यूरेशन है तो आप ब्रेक ले सकते हो और कनाडा में रह सकते हो। But the biggest disadvantage of this is that कि आप वो 120 डेज़ का जो ब्रेक ले रहे हो और कनाडा में रहने का प्लान कर रहे हो, उसमें आप कोई भी सीन जॉब नहीं कर पाओगे। जी हाँ, you heard me right कि अगर आप पर्पजली ब्रेक ले रहे हो 120 डेज़ का, आपको टाइम चाहिए, उसमें आप एक भी सीन जॉब जो चाहिए वो आप नहीं कर पाओगे। You won't be able to work. आपको बिना जॉब के ही कनाडा में रहना पड़ेगा, अनलेस आपके पास कोई और जुगाड़ हो सिन के अलावा जॉब करने का। तो सो, ये एक डिसएडवांटेज है। Still if people are planning to take break and managing their expenses back in means back from India, so अगर उनको ब्रेक लेना हो तो ब्रेक लेने के लिए एक प्रोसीजर ये है कि आपको इंटरनेशनल स्टूडेंट एडवाइज़र, जिसका कार्ड मैं अभी स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ, उनसे आपको कांटेक्ट करना है, उनको मेल डालना है कि hi, because of my personal reasons या this and that reason, और ये भी लिख सकते हो I am not being able to manage my finances for next semester, I want to take a break of fourth four months या तो फिर वन ट्वेंटी डेज। सो क्या होगा कि वो इंटरनेशनल स्टूडेंट एडवाइज़र जो है उसका मेल आईडी मैंने ये कार्ड पर शेयर किया है, तो वो जो स्टूडेंट एडवाइज़र है वो आपको रिवर्ट बैक करेंगे, आपके साथ एक अपॉइंटमेंट फिक्स करेंगे। वो अपॉइंटमेंट आपकी इन पर्सन अपॉइंटमेंट होगी आपके खुद के कैंपस में। फिर उस दिन पर आपको उनके साथ बात करनी होगी कि किस रीज़न से आपको ब्रेक लेना है, क्यों लेना है, कौन से सेमेस्टर में हो आप, और whether break is like 120 days और one more than 120 days, तो ये सारी डिस्कशन वहाँ पर होगी। फिर आपके बिहाफ पर वो आपके लिए एक ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे। वो फॉर्म फिल करने का, ब्रेक का जो फॉर्म है वो फॉर्म फिल करने के भी चालीस डॉलर्स है फीस, फोर्टी और thirty five, I don't know the exact amount, but yeah maybe let's चलो पकड़ के चलते हैं पैंतीस डॉलर्स। तो पैंतीस डॉलर्स की आपको फीस पे करनी रहती है। वो फीस पे करने के बाद दो दिन के अंदर आपको कंफर्मेशन मिल जाता है कि yes you are allowed to take a break for four months and then आपको वो ब्रेक मिलता है। But what I would suggest to not take that break and continue with your education, as there is no meaning to take that break, क्योंकि अगर आप ब्रेक लेते हो तो आप काम तो कर नहीं पाओगे सीन पर, अनलेस आपके पास कोई और एक जुगाड़ हो, बट आप काम नहीं सीन पर कर पाओगे तो उसका कोई मतलब नहीं है वैसे भी ब्रेक लेने का। थोड़ा आपको फिर फाइनेंसिस मैनेज करने पड़ेंगे, शायद इंडिया से मंगवाने पड़ेंगे। I know it's very tough to manage those expenses, but break लेके आपका कुछ होने वाला नहीं है। हाँ, आपको थोड़ा बहुत टाइम मिल जाता है वो फाइनेंसेस मैनेज करने में, बट स्टिल कनाडा में आप बिना जॉब के करोगे भी तो क्या करोगे। आ, हाँ, आपको ब्रेक लेकर इंडिया जाना हो, थोड़ा चिल करना हो, कोई इमरजेंसी हो, कुछ काम ख़त्म करना हो तो वो आप ख़त्म करके आ सकते हो। सो, यही सारी प्रोसेस थी कि अगर आपका कंटिन्यूस एजुकेशन प्रोग्राम है, सोलह महीनों का, चार सेमेस्टर का, बैक टू बैक सेमेस्टर है, और अगर आपको ब्रेक लेना है तो वो कैसे ले सकते हो, वो सारी डिटेल्स मैंने आपको शेयर की। तो आज का वीडियो इतना ही है, काफ़ी शॉर्ट वीडियो था पर इन्फॉर्मेटिव ज़रूर था। और अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो तो ज़रूर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि नेक्स्ट टॉपिक क्या होना चाहिए वीडियो का, तो उसी टॉपिक पर हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आएंगे। और जो भी डिटेल्स चाहिए वो कॉलेज से, वो भी हम ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल्स लेने का ट्राई करेंगे। सो ज़रूर आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। एंड इसी नोट पर हम आज का वीडियो एंड करते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हो तो आप चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड uh, अपने फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी ये इन्फॉर्मेशन ले पाए, सारी इन्फॉर्मेशन उनको मिल पाए। और इसी नोट पर एंड करते हैं आज का वीडियो। तब तक के लिए अलविदा, अगले बुधवार को मिलेंगे नए कंटेंट के साथ।